भारत के लिए नहीं खेले एक भी मैच, फिर भी नाम पर खेली जाती है भारत की सबसे प्रतिष्ठित टूर्नामेंट। पुणे कॉलेज में संस्कृत का प्रोफेसर बन गया भारतीय क्रिकेट का Grand Old Man, जो सैंतीस सालों तक खेलता रहा डोमेस्टिक क्रिकेट। जब भारत के लिए खेलने की बारी आई तो कह दिया गया बूढ़ा। भारतीय डाक ने जिसके सम्मान में जारी किया स्टाम्प। सौ वर्षों तक जीने वाले भारत के पहले फर्स्ट क्लास क्रिकेटर। पचास के एक आदमी के लिए उसकी सहन शक्ति पर विश्वास किया जाना देखा जा सकता था। एक थका देने वाले दिन के अंत में भी वह सुबह की तरह तरोताजा थे। उनकी बल्लेबाजी रूढ़िवादिता पर आधारित थी और ऑफ साइड पर वह विशेष रूप से मजबूत थे। वह शक्तिशाली रूप से निर्मित नहीं था, लेकिन उसके पास मजबूत कलाई थी जो सही समय के साथ मिलकर उसके स्ट्रोक को क्षेत्र रक्षकों को हरा देने के लिए पूरी गति प्रदान करती थी। विजय हजारे ने अपने संस्मरण क्रिकेट रिप्लेड में कहा है, और जानते हैं किसके लिए कहा है। Chak De Cricket की खास पेशकश चक दे क्लिक्स में आज जिस खिलाड़ी की बात करने वाले हैं वो भारत के लिए एक भी मैच नहीं खेले हैं, लेकिन फिर भी उनको भारतीय क्रिकेट का Grand Old Man कहा जाता है। उनके नाम पर भारत में प्रतिष्ठित List A टूर्नामेंट खेली जाती है। Indian Post ने उनके सम्मान में स्टाम्प भी जारी किया। आज बात करेंगे भारतीय क्रिकेट के सिरमौर Dinkar Balwant Deodhar, जिन्हें दुनिया db deodhar के नाम से जानती है। deodhar trophy के जनक db deodhar के जीवन से जुड़ी कुछ जानी अनजानी और अनछुए पहलुओं को इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। 14 जनवरी अठारह सौ बानवे को पूना, जो अब पुणे है, में Dinkar Balwant Deodhar का जन्म हुआ था। db deodhar यकीनन सबसे प्रतिष्ठित भारतीय क्रिकेटर थे जो कभी भी भारत के लिए आधिकारिक टेस्ट में नहीं खेले। उनका जीवन उल्लेखनीय 101 वर्षों का था। देवधर का प्रथम श्रेणी यानी फर्स्ट क्लास करियर भी उनके धैर्य को सलाम करता था, जो कि 1911 से 1946 तक चला। उन्हें भारत में टेस्ट क्रिकेटरों की पहली पीढ़ी द्वारा एक पिता के रूप में देखा गया और देवधर ने भी उन्हें अपने स्वयं के व्यक्तिगत उदाहरण से प्रेरित किया। जब भारत ने 1932 में पहला आधिकारिक Test match खेला था, देवधर 40 वर्ष के थे और टेस्ट खेलने के लिए उनको काफ़ी उम्रदराज समझा गया, लेकिन देवधर फिटनेस के मामले में युवाओं को शर्मसार कर देते थे। देवधर 1911 से 1948 तक फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेले। उनकी पहचान एक आक्रामक दाएं हाथ के बल्लेबाज के रूप में हुई, जो एक लेग स्पिनर भी था। अपने 37 साल के फर्स्ट क्लास करियर में उन्होंने इक्यासी मैच खेले, जिसमें उन्होंने उनचालीस दशमलव तीन दो की एवरेज से 4522 रन बनाए थे और 246 रन उनका सर्वश्रेष्ठ स्कोर था। देवधर के बल्ले से इस दौरान 9 शतक और 27 अर्धशतक निकले और गेंद से उन्होंने 11 विकेट भी हासिल किए। उन्नीस सौ उनचालीस से 1941 तक उन्होंने रणजी ट्रॉफी में maharashtra की कप्तानी भी की और इस दौरान उन्होंने maharashtra की टीम को फर्स्ट क्लास क्रिकेट में स्थापित किया।
Deodhar एक कुशल कप्तान थे, जिनकी युवा प्रतिभाओं की खोज पर नजर थी। उन्नीस सौ उनचालीस-चालीस के रणजी सीजन से पहले maharashtra ने प्रतियोगिता में कभी भी एक भी मैच नहीं जीता था। ट्रॉफी तो दूर की बात थी। Deodhar उन्नीस सौ उनचालीस से 40 और 1940-41 में लगातार दो सत्रों के लिए पुणे में रणजी ट्रॉफी लेकर आए। कमल भंडारकर और खांडू रंगनेकर को maharashtra की ओर से भर्ती करने और उन्नीस सौ उनचालीस-चालीस के सीजन में मध्य भारत से विजय हजारे की वापसी हासिल करने में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ताकि हजारे और maharashtra दोनों के लिए एक शानदार अवधि शुरू हो सके। db deodhar के लिए सबसे बड़ा क्षण निसंदेह नवंबर 1940 में पूना क्लब मैदान में कट्टर प्रतिद्वंदी बॉम्बे के खिलाफ आया, जब अपने उनचासवें जन्मदिन से दो महीने पहले उन्होंने शानदार 246 रन बनाकर maharashtra को 675 के बड़े स्कोर तक पहुंचा दिया था। उस पारी को याद करते हुए हजारे कहते हैं, जब सभी युवा एक पचास या मामले में एक शतक से संतुष्ट लग रहे थे, तो यह पचास साल पुराना चमत्कार हमेशा के लिए एक कवि द्वारा महिमा मंडित लौकिक धारा की तरह चला गया। उसने महसूस किया कि पंख वाले विकेट पर कोई भी पक्ष केवल अच्छे टोटल से आश्वस्त नहीं हो सकता। उसका शानदार होना ही था। लेकिन 675 अभी भी विजय मर्चेंट के नेतृत्व वाली एक मजबूत बॉम्बे टीम की बल्लेबाजी लाइनअप से परे नहीं था। लेकिन Deodhar ने जबरदस्त सूझबूझ और बढ़िया ढंग से अपने संसाधनों का उपयोग किया। आखिरकार पांचवीं दोपहर तक उन्होंने व्यक्तिगत रूप से हजारे की गेंद पर हवेवाल द्वारा खेला गया एक स्कायर को पकड़ा और बंबई की 650 रन की चुनौती को देखा। उस सीजन में maharashtra के खिताब के सफल बचाव में Deodhar ने 500 से अधिक रन बनाए और यहां तक कि चार साल बाद भी वह एक योग्य प्रतियोगी थे, जब नवानगर के खिलाफ दोनों पारी में उन्होंने शतक बनाया। रणजी ट्रॉफी में ऐसा दूसरा उदाहरण था। उस वक्त Deodhar तिरपन साल के थे। अनौपचारिक ही सही, लेकिन पुणे के एक कॉलेज में संस्कृत के एक प्रोफेसर db deodhar टेस्ट शतक बनाने वाले पहले भारतीय के रूप में देखे जाते हैं। हालांकि यह 1926-27 के आर्थर गिलिगन की मेहमान टीम के खिलाफ हो सकता है। उन्होंने ऑल India को 75 की पहली पारी की बढ़त दिलाने के लिए एक उत्तम दर्जे का 148 रनों का स्कोर बनाया, जिसे तीसरे दिन जिसे तीसरे दिन समय समाप्त होने पर एमसीसी हार के कगार पर थी। Deodhar ने पुणे में उन्नीस सौ सैंतीस-अड़तीस में maharashtra के लिए लॉर्ड टेनिसन के विरुद्ध भी शतक बनाया था। 1946 में भारतीय टीम के साथ इंग्लैंड और उन्नीस सौ सैंतालीस-अड़तालीस में ऑस्ट्रेलिया में हिंदुस्तान टाइम्स के पत्रकार के रूप में Deodhar भारतीय टीम के लिए प्रोत्साहन का एक बड़ा स्रोत थे।
उन्नीस सौ तिहत्तर-चौहत्तर में उनके सम्मान में एक घरेलू क्षेत्रीय एक दिवसीय प्रतियोगिता deodhar trophy का नाम रखा गया, जो आज भी खेली जाती है और जो List A cricket की एक प्रतिष्ठित टूर्नामेंट है। दो अन्य सांकेतिक सम्मान 1965 में पद्मश्री और 1991 में पद्म भूषण से भारत सरकार ने उन्हें सम्मानित किया। और पुणे में उनके नाम पर एक सड़क का नामकरण क्रिकेट db deodhar मार्ग, पूना यंग क्रिकेटर्स हिंदू जिमखाना मैदान के पास किया गया है। Deodhar भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई के वाइस प्रेसिडेंट भी रहे, साथ ही नेशनल सेलेक्टर के रूप में भी उन्होंने काम किया। इसके अलावा उन्होंने maharashtra क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष पद पर भी अपनी सेवाएं दी। 24 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को 101 वर्ष की उम्र में db deodhar हम सबसे जुदा हो गए। भारत की पूर्व national badminton champion Tara Deodhar, Sundar Deodhar और सुमन Deodhar db deodhar की बेटियां हैं। 2012 में पुणे के सहारा क्रिकेट स्टेडियम में Deodhar की एक मूर्ति का अनावरण किया गया था। Chak De Cricket की पूरी टीम भारतीय क्रिकेट के grand old man DB Deodhar को कोटि-कोटि नमन करती है। आपके अनुसार क्या वाकई में भारत के लिए टेस्ट खेलने के लिए Deodhar फिट नहीं थे? किस वजह से वो भारत के लिए एक भी टेस्ट नहीं खेल सके? कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। क्रिकेट के ऐसे ही दिलचस्प वीडियो और खबरों के लिए फॉलो करें हमारा पेज। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगले अंक में मिलेंगे एक और स्टोरी के साथ, एक और खिलाड़ी के साथ। अभी दीजिए इजाज़त।